सभी को मेरा अभिवादन। आज हम अध्याय 21 तंत्रिका नियंत्रण एवं समन्वय के अंतर्गत हम संवेदिक अभिग्रहण एवं संसाधन के बारे में जानेंगे। विद्यार्थियों, आज के अध्याय के हमारे अधिगम उद्देश्य अर्थात लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। आपको अपने वातावरण के परिवर्तन के द्वारा उत्पन्न उद्दीपनों और उनका अभिग्रहण एवं संसाधन कैसे होता है, इसके बारे में अवगत करवाना, जिसके अंतर्गत आपको नेत्र और कर्ण की संरचना से अवगत करवाना, नासिका से गंध संवेदन, जीभ से रस संवेदन, आंख से देखने हेतु संवेदन और कान से सुनने हेतु संवेदन की कार्यविधि से आपको परिचित करवाना। इसके अलावा इस सत्र के बाद आप अपने स्वरूप के बारे में जानेंगे और अपने अंदर होने वाले सभी तांत्रिक क्रियाओं की क्रियाकलापों को और उनके महत्व को समझेंगे। ये सत्र आपका अवलोकन और ड्राइंग कौशल को विकसित करने में मदद करेगा और आपको अपने दैनिक जीवन को कक्षा के ज्ञान से संबंधित करने में मदद होगी। क्या आपने कभी सोचा है कि आप अपने आसपास के परिवर्तनों को कैसे पहचान पाते हो? आप अपने नेत्रों की सहायता से कई रंगों से परिचित हो, अपने कर्ण द्वारा कई तरह की ध्वनियाँ पहचान सकते हो, अपनी जीभ से कई प्रकार के भोजन पदार्थों का स्वाद पहचान सकते हो और अपनी नासिकाओं से कई फूलों की अलग-अलग तरह की सुगंध की पहचान कर सकते हो। आप ऐसा किस प्रकार कर पाते हो? वातावरण में हुई परिवर्तन की पहचान किस प्रकार होती है? ये सब संवेदी अंगों के कारण संभव है। संवेदी अंग सभी प्रकार की वातावरणीय बदलावों का पता लगाकर समुचित संदेशों को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को भेजते हैं, जहां सभी अंतरक्रियाएं संचालित व विश्लेषित होती हैं। इसके बाद संदेशों को मस्तिष्क के विभिन्न भागों या केंद्रों तक भेजा जाता है। इस प्रकार आप वातावरणीय बदलावों को अनुभव करते हैं।
सबसे पहले हम अपनी नासिका के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि वो गंध के लिए कैसे संवेदी होती है और उसकी क्रियाशीलता किस प्रकार होती है। हमारी नासिका में श्लेष्म आवरण युक्त संवेदनग्राही होते हैं जो गंध का संवेदन करते हैं। इन्हें घ्राणग्राही अर्थात ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स कहते हैं। इन्हें दिए गए चित्र में हरे रंग से दर्शाया गया है। ये घ्राण उपकला अर्थात ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम से बने होते हैं। ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम को पीले रंग की कोशिकाओं से दर्शाया गया है। ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम में तीन प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं। घ्राण उपकला की तंत्रिका कोशिकाएँ अर्थात न्यूरॉन्स बाह्य वातावरण से सीधे एक जोड़ी सेम के आकार के अंग में विस्तारित होते हैं। इन्हें घ्राण बल्ब अर्थात ऑल्फैक्टरी बल्ब्स कहते हैं, जो लाल रंग से दर्शाया गया है। घ्राण बल्ब मस्तिष्क के पदाधर तंत्र अर्थात पैलेटल नर्व्स का विस्तारण है। विद्यार्थियों, क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि जब आपको सामान्य जुकाम अथवा प्रतिश्याय होता है तो आपको किसी भी व्यंजन का स्वाद अच्छा नहीं लगता? क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है? हमारी नासिका यानी घ्राणांग तथा जीभ दोनों ही विलेय रसायनों की पहचान करते हैं। स्वाद के लिए संवेदन तथा घ्राण गंध के लिए रासायनिक संवेदन क्रियात्मक रूप से समान है तथा ये दोनों परस्पर संबंधित है। आपकी स्क्रीन पर जो आरेख आप देख रहे हो वो स्वाद कलिकाओं का है। जीभ स्वाद कलिकाओं द्वारा स्वाद की पहचान करती है। स्वाद कलिकाओं में रसग्राही होते हैं। आहार अथवा पेय पदार्थ के प्रत्येक स्वाद के साथ मस्तिष्क स्वाद कलिकाओं से प्राप्त विभेदक निवेश का समाकलन करता है और एक सुरुचिकर अवगम अनुभव होता है। विद्यार्थियों, आपने कभी न कभी छायाचित्रकार अर्थात फोटोग्राफर से अपना छायाचित्र तो ज़रूर निकलवाया होगा। क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि तस्वीर ग्रहता यानी कैमरा किस प्रकार कार्य करता है और आपकी शक्ल को हूबहू आपके छायाचित्र में उकेर देता है?
जिस प्रकार कैमरे में लेंस होता है और एक पर्दा होता है जिस पर आपका छाया चित्र छप जाता है, ठीक उसी प्रकार आपके नेत्र भी आपके द्वारा देखी गई वस्तुओं की छवि को आपके मस्तिष्क में हूबहू बना देता है। आइए इस प्राकृतिक कैमरे यानी कि हमारे नेत्रों की संरचना एवं इसकी कार्यविधि के बारे में जानें। हमारे एक जोड़ी नेत्र खोपड़ी अर्थात स्कल में स्थित अस्थिगर्तिक, जिसे नेत्र कटोर अर्थात ऑर्बिट्स कहते हैं, में स्थित होते हैं। वयस्क मनुष्य के नेत्र लगभग गोलाकार संरचना है। नेत्र की दीवारें तीन परतों की बनी होती हैं। बाहरी परत घने संयोजी ऊतकों की बनी होती है, जिसे स्क्लेरा यानी श्वेत पटल कहते हैं। दिए गए चित्र में स्क्लेरा को नारंगी रंग से दर्शाया गया है। स्क्लेरा के अग्रभाग कार्निया कहलाता है। मध्य परत कोराइड अर्थात रक्त पटल होती है। इस परत में अनेक रक्त वाहिनियां होती हैं और ये हल्के नीले रंग की दिखती हैं। दिए गए चित्र में भी ये परत हल्के नीले रंग से दर्शाई गई है। नेत्र गोलक के पीछे दो तिहाई भाग पर कोरॉइड की परत पतली होती है, लेकिन ये अग्रभाग में मोटी होकर पक्षभावकाय अर्थात सीलियरी बॉडी बनाती है। पक्षवाहिकाएं आगे की ओर निरंतरता बनाते हुए वर्णक युक्त और अपारदर्शी संरचना आइरिस बनाती है, जिसे यहाँ पर भूरे रंग से दर्शाया गया है। आइरिस आंख का रंगीन देखने योग्य भाग होता है। आपने देखा होगा कि कुछ मनुष्य की आंखें नीली या हरी हो सकती हैं, क्योंकि आइरिस में मौजूद वर्णक मेलानिन की मात्रा कम या ना के बराबर होती है। नेत्र गोलक के भीतर पारदर्शी क्रिस्टलीय लेंस होता है, जो कि तंतुओं द्वारा पक्ष्माभ काय से जुड़ा रहता है। लेंस के सामने आइरिस से घिरा हुआ एक छिद्र होता है, जिसे प्यूपिल कहते हैं। प्यूपिल के घेरे का नियंत्रण आइरिस की पेशी तंतु करते हैं। आंतरिक परत रेटिना अर्थात दृष्टि पटल कहलाती है।
और ये कोशिकाओं की तीन तांत्रिकीय परतों से बनी होती हैं, अर्थात अंदर से बाहर की ओर गुच्छिका कोशिकाएँ, द्विध्रुवीय कोशिकाएँ और प्रकाशग्राही कोशिकाएँ। प्रकाशग्राही कोशिकाएँ दो प्रकार की होती हैं, शलाका अर्थात रॉड्स और शंकु अर्थात कोन्स। इन कोशिकाओं में प्रकाश संवेदी प्रोटीन प्रकाशीय वर्णक अर्थात फोटोपिगमेंट्स होते हैं। रंग देखना और दिन की रोशनी में देखना शंकु के कार्य हैं। इसे प्रकाशानुकूली दृष्टि कहते हैं। रात में देखने का कार्य शलाका का कार्य है। इसे तिमिरानुकूलित दृष्टि अर्थात स्कोटोपिक विजन कहते हैं। स्कोटोपिक शलाकाओं में बैंगनी लाल रंग का प्रोटीन रोडोप्सिन या दृष्टि बैंगनी अर्थात विजुअल पर्पल होता है, जिसमें विटामिन ए का व्युत्पन्न होता है। मानव नेत्र में तीन प्रकार के शंकु होते हैं, जिनमें कुछ विशेष प्रकाश वर्णक होते हैं, जो कि लाल, हरे और नीले प्रकाश को पहचानने में सक्षम होते हैं। विभिन्न प्रकार के शंकुओं और उनके प्रकाश वर्णकों के मेल से अलग-अलग रंगों के प्रति संवेदना उत्पन्न होती है। जब इन शंकुओं को समान मात्रा में उत्तेजित किया जाता है तो सफ़ेद रंग के प्रति संवेदना उत्पन्न होती है। दृक् तंत्रिका अर्थात ऑप्टिक नर्व नेत्र तथा दृष्टि पटल के नेत्र गोलक के मध्य तथा थोड़ी पश्च ध्रुव के ऊपर छोड़ती है तथा रक्त वाहिनी यहाँ प्रवेश करती है। प्रकाश संवेदी कोशिकाएँ उस भाग में नहीं होती हैं, अतः इसे अंध बिंदु अर्थात ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। अंध बिंदु के पार्श्व में आंख के पिछले ध्रुव पर पीला वर्णक बिंदु होता है, जिसे मैक्युला ल्यूटिया कहते हैं और जिसके केंद्र में एक गर्त होता है, जिसे फोविया कहते हैं। फोविया रेटिना का पतला भाग होता है, जहां केवल शंकु संघनित होते हैं। ये वह बिंदु है जहां दृष्टि क्रियाएं यानी दिखाई देना अधिकतम होता है। कॉर्निया और लेंस के बीच की दूरी को एक्वस चैम्बर यानी जलीय कोष्ठ कहते हैं, जिसमें पतला जलीय द्रव नेत्रोद अर्थात एक्वस ह्यूमर होता है। लेंस और रेटिना के बीच के रिक्त स्थान को काचाभ कोष्ठ अर्थात विट्रस चैम्बर कहते हैं।
इसमें एक पारदर्शी द्रव भरा हुआ होता है। ये पारदर्शी द्रव काचाभ द्रव अर्थात विट्रस ह्यूमर कहलाता है। दृश्य तरंग दैर्ध्य में प्रकाश किरणों को कॉर्निया व लेंस द्वारा रेटिना पर फोकस करने के लिए शलाकाओं व शंकु में आवेग उत्पन्न होते हैं। ये पहले इंगित किया जा चुका है कि मानव नेत्र में प्रकाश संवेदी यौगिक यानी प्रकाश वर्णक ऑप्सिन, जो कि एक प्रोटीन है, और रेटिनल, जो कि विटामिन ए का एल्डिहाइड से बने होते हैं। प्रकाश ऑप्सिन से रेटिनल के अलगाव को प्रेरित करता है। फलस्वरूप ऑप्सिन की संरचना में बदलाव आता है तथा ये झिल्ली की परागम्यता में बदलाव लाता है। इसके परिणाम स्वरूप विभवांतर प्रकाशग्राही कोशिका में संचारित होती है तथा एक संकेत की उत्पत्ति होती है, जो कि गुच्छिका कोशिकाओं में द्विध्रुवीय कोशिकाओं द्वारा सक्रिय कोशिका विभव उत्पन्न करता है। इन सक्रिय विभव के आवेगों का दृक तंत्रिका द्वारा मस्तिष्क के दृष्टि वल्कुट क्षेत्र में भेजा जाता है, जहां पर तंत्रिकीय आवेगों की विवेचना होती है और छवि की पूर्व स्मृति के अनुभव के आधार पर पहचान होती है। विद्यार्थियों, आप मुझे ये बताएंगे कि आप हमेशा सीधे कैसे चल पाते हैं और अगर आप कहीं लड़खड़ाते हैं तो आपको आपके शरीर का कौन सा भाग संभलने में मदद करता है? ये हमारे कर्ण हैं। है ना हैरान करने वाली बात? कर्ण दो संवेदी क्रियाएं करते हैं, सुनना और शरीर का संतुलन बनाना। शरीर क्रिया विज्ञान की दृष्टि से कर्ण को तीन मुख्य भागों में विभक्त किया जा सकता है। पहला बाह्यकर्ण, दूसरा मध्यकर्ण और तीसरा अंतःकर्ण। बाह्यकर्ण पिन्ना या ऑरिक्यूला तथा बाह्य श्रवण गुहा का बना होता है। पिन्ना वायु में उपस्थित तरंगों को एकत्र करता है जो ध्वनि उत्पन्न करती है। बाह्य श्रवण गुहा कर्णपटल झिल्ली अर्थात टिम्पैनम, जिसे हम आम भाषा में कान का पर्दा कहते हैं, तक भीतर की ओर जाती है। पिन्ना तथा मीटस में कुछ महीन बाल और मोम स्रावित करने वाली ग्रंथियां होती हैं।
कर्णपटल झिल्ली संयोजी ऊतकों की बनी होती है, जो बाहरी ओर त्वचा से तथा अंदर श्लेष्मा झिल्ली से आवृत होती है। मध्यकर्ण तीन अस्थिकाओं से बना होता है, जिसे मेलियस, इनकस और स्टेपिस कहते हैं। ये एक दूसरे से श्रृंखला के रूप में जुड़ी रहती हैं। मेलियस कर्ण पटल झिल्ली से और स्टेपिस कोकलिया की अंडाकार खिड़की से जुड़ी होती है। कर्ण अस्थिकाएँ ध्वनि तरंगों को अंतःकर्ण तक पहुँचाने की क्षमता को बढ़ाती हैं। यूस्टेशियन नलिका मध्यकर्ण गुहा को फोरिंक्स से जोड़ती है। यूस्टेशियन नलिका कर्ण पटल के दोनों ओर दाब को समान रखती है। द्रव से भरा अंतःकर्ण लेबिरिंथ कहलाता है, जो कि अस्थिल और झिल्लीनुमा लेबिरिंथ से बना होता है। अस्थिल लेबिरिंथ वाहिकाओं की एक श्रृंखला होती है। इन वाहिकाओं के भीतर झिल्लीनुमा लेबिरिंथ होता है, जो कि परिलसिका द्रव्य से घिरा रहता है, किंतु झिल्लीनुमा लेबिरिंथ एंडोलिम्फ नामक द्रव्य से भरा रहता है। यहाँ दिए गए चित्र में आप इसे बैंगनी रंग की आकृति के रूप में देख सकते हो। लेबिरिंथ के घुमावदार भाग को कोकलिया कहते हैं। कोकलिया को दो झिल्लियों द्वारा तीन कक्षों में विभक्त किया जाता है, जिन्हें बेसिलर झिल्ली और राइजनर झिल्ली कहते हैं। ऊपरी कक्ष को स्केला वेस्टिबुली, मध्य कक्ष को स्केला मीडिया और निचले कक्ष को स्केला टिम्पेनी कहते हैं। स्केला वेस्टिबुली और स्केला टिम्पनी परिलसिका द्रव से तथा स्केला मीडिया अंतरलसिका द्रव से भरा होता है। कोकलिया के नीचे स्केला वेस्टिबुली अंडाकार खिड़की में समाप्त होता है, जबकि स्केला टिम्पनी गोलाकार खिड़की में समाप्त होता है। ऑर्गन ऑफ कार्टाई आधारीय झिल्ली पर स्थित होता है, जिसमें पाई जाने वाली रोम कोशिकाएँ श्रवणग्राही के रूप में कार्य करती हैं। रोम कोशिकाएँ ऑर्गन ऑफ कोटाई के आंतरिक सतह पर श्रृंखला में पाई जाती हैं। रोम कोशिकाओं का आधारीय भाग अभिवाही तंत्रिका तंतु के निकट संपर्क में होता है। प्रत्येक रोम कोशिका के ऊपरी भाग से कई स्टीरियोसीलिया नामक प्रवर्ध निकलते हैं। रोम कोशिकाओं की श्रृंखला के ऊपर पतली, लचीली, टेक्टोरियल झिल्ली होती है।
अंतःकर्ण में कोक्लिया के ऊपर जटिल तंत्र वेस्टिबुलर तंत्र भी होता है। वेस्टिबुलर तंत्र तीन अर्धचंद्राकार नलिकाओं और ओटोलिथ से बना होता है। मैक्यूला लघु कोश और यूट्रिकल का संवेदी हिस्सा है। प्रत्येक अर्धचंद्राकार नलिका एक दूसरे के समकोण पर भिन्न भिन्न तल पर स्थित होती है। झिल्लीनुमा नलिकाएँ अस्थिल नलिकाओं के परिलसिका द्रव में डूबी रहती हैं। नलिका का फूला हुआ आधार भाग एम्पुला, जिसमें एक उभार निकलता है, जिसे क्रिस्टा एम्पुलैरिस कहते हैं। प्रत्येक क्रिस्टा में रोम कोशिकाएँ होती हैं। लघु कोश और यूट्रिकल में उभारनुमा संरचना मैक्यूला होता है। क्रिस्टा व मैक्यूला वेस्टिबुलर तंत्र के एक विशिष्ट ग्राही होते हैं, जो शरीर के संतुलन व सही स्थिति के लिए उत्तरदायी होते हैं। आइए देखें कि कर्ण किस प्रकार क्रिया करते हैं। बाह्य कर्ण, रिपीट, बाह्य कर्ण ध्वनि तरंगों को ग्रहण कर कर्ण पटल तक भेजता है। ध्वनि तरंगों के प्रतिक्रिया में कर्ण पटल में कंपन होता है और ये कंपन कर्ण अस्थिकाओं, मेलिस, इनकस और स्टेपिस से होते हुए गोलाकार खिड़की तक पहुँचते हैं। गोलाकार खिड़की से कंपन कोक्लिया में भरे द्रव तक पहुँचते हैं, जहाँ वे लिम्फ में तरंगे उत्पन्न करता है। लिम्फ की तरंगें आधार कला में हलचल उत्तेजित करती हैं। आधारीय झिल्ली में गति से रोम कोशिकाएँ मुड़ती हैं और टेक्टोरियल झिल्ली पर दबाव डालती हैं। फलस्वरूप संगठित अभिवाही न्यूरॉन्स में तंत्रिका आवेग उत्पन्न होते हैं। ये आवेग अभिवाही तंतुओं द्वारा श्रवण तंत्रिका से होते हुए मस्तिष्क के श्रवण वल्कुट तक भेजे जाते हैं, जहां आवेगों का विश्लेषण कर ध्वनि को पहचाना जाता है। इससे पहले कि हम इस सत्र को समाप्त करें, आइए हम एक त्वरित पुनरावृत्ति करते हैं। विद्यार्थियों, आज के सत्र में आपने सीखा कि अपने वातावरण के परिवर्तन के द्वारा उत्पन्न उद्दीपनों और उसके अभिग्रहण एवं संसाधन कैसे होता है। आपने जाना कि हम किसी भी गंध को किस प्रकार महसूस कर सकते हैं और इसमें हमारी नासिका की क्या भूमिका होती है।
हमने ये भी जाना कि हमारी जीभ से हमें स्वाद का पता किस प्रकार चलता है। आपने अपने नेत्र और कर्ण की संरचना के बारे में जाना। आपने ये भी जाना कि नेत्र और कर्ण किस प्रकार अपना कार्य करते हैं, जिसके कारण हम देख और सुन पाते हैं। और आपने ये भी जाना कि सिर्फ सुनने के लिए ही नहीं, अपितु हमारे शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए भी हमारी सहायता करते हैं। चलिए आप मेरे कुछ प्रश्नों का उत्तर दें। ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई क्या है और ये किस प्रकार कार्य करते हैं? दूसरा प्रश्न, दिन के समय और रात के समय कौन सी कोशिकाएं हमें देखने में सहायता करती हैं? तीसरा प्रश्न, नेत्र और कर्ण का नामांकित चित्र बनाइए। आशा करती हूँ कि आज का सत्र आपके लिए लाभदायक रहा होगा। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।